Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इंट्राडे स्टॉक्स के ऊपर। तो चलिए हम लोग एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है आपको रिलायंस। रिलायंस को हम लोग अगर देखेंगे, स्टॉक जो है स्लो एंड स्टेडी यहाँ पे नीचे की साइड कंटिन्यूसली एक मोमेंटम कर रहा है, एक अच्छा मोमेंटम करता है, वापस से पुल बैक लेता है और कंटिन्यूसली जो है ये आपको एक अच्छा यहाँ पे हम लोगों को डेली एक अच्छा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक बहुत ही अच्छे डाउन ट्रेंड में है। अगर हम लोग यहाँ पे डेली चार्ट में भी देखेंगे तो स्टॉक कंटिन्यूसली यहाँ पे आपको फॉल कर रहा है। तो इसी वजह से इस स्टॉक को हम लोग शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। यहाँ पे अगर हम लोग ध्यान देंगे, स्टॉक जो है 2400 के लेवल के ऊपर आपको क्लोज हुआ है, तो हम लोगों को यहाँ पे वेट करना है। इमीडिएट हम लोग यहाँ पे आपको शॉर्ट करने के लिए नहीं देखेंगे। हम लोगों को यहाँ पे आपको शॉर्ट करना है 2390 के लेवल के नीचे। जब तक स्टॉक इस लेवल के नीचे आपको नहीं निकलता है, हम लोग यहाँ पे शॉर्ट नहीं करेंगे। 2390 के लेवल के नीचे अगर स्टॉक यहाँ पे निकलता है तो हम लोग यहाँ पे आपको शॉर्ट करेंगे। हम लोगों का स्टॉप लॉस जो है यहाँ पे आपको 15 पॉइंट का होगा, 2405 जो है वो हम लोगों का यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस होने वाला है। पहला टारगेट जो यहाँ पे होगा वो हम लोगों का होगा 2370 का, और अगर स्टॉक इस लेवल के नीचे निकलता है तो वापस से हम लोगों को यहाँ पे 2360 और 2350 का लेवल भी देखने को मिल सकता है। तो इसलिए इस स्टॉक में आपको इमीडिएटली सेल नहीं करना है, आपको यहाँ पे सेल करना है क्लियरली 2390 के लेवल के नीचे आपको सेल करना है। स्टॉप लॉस आपका होने वाला है 2405, 15 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। नीचे की साइड पहला टारगेट रहेगा 2370, जहां से लास्ट टाइम इस स्टॉक ने बाउंस किया था, ये एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो वापस से हम लोगों को 2360 और 2350 के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। सेकंड स्टॉक की अगर हम लोग बात करेंगे HDFC bank. HDFC bank आज आपको एक्स डिविडेंड डेट भी था इस स्टॉक का। यहाँ पे जो है वापस से हम लोगों को एक अच्छा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। स्टॉक अगर हम लोग देखेंगे तो बहुत ही क्रूशियल लेवल पे है। इस लेवल को अगर हम लोग 1300 के लेवल को ध्यान से देखेंगे, राउंड नंबर लेवल है। इससे पहले आपको इसी लेवल से स्टॉक बाउंस किया था। वापस से अगर देखेंगे रिसेंट टाइम में भी यहाँ से बाउंस किया, बट ऊपर के लेवल से फिर से सेलिंग प्रेशर हम लोगों को देखने को मिल रहा है। 1300 का लेवल आज इस स्टॉक ने यहाँ पे आपको डिफेंड जरूर कर लिया है, लेकिन ये लेवल ऑलरेडी आपको 3 टाइम्स हिट हो चुका है। तो अगर नेक्स्ट डे यहाँ पे आपको 1300 के लेवल के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो इस स्टॉक में जो है वापस से हम लोगों को एक अच्छा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। तो हम लोग यहाँ पे वेट करेंगे, स्टॉक को हम लोग शॉर्ट करेंगे 1300 के लेवल के नीचे। एक 5 मिनट का कैंडल अगर यहाँ पे क्लोज होता है तो फिर हम लोग यहाँ पे आपको इस लेवल के नीचे शॉर्ट करेंगे। स्टॉप लॉस जो है 1308 का रखना है, 8 पॉइंट का स्टॉप लॉस होने वाला है यहाँ पे। 1300 के नीचे 5 मिनट का कैंडल क्लोज होने के साथ हम लोग यहाँ पे आपको शॉर्ट करने वाले हैं। 1300 का 1308 जो है हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है। नीचे की साइड पहला टारगेट यहाँ पे रहेगा 1290 का, दूसरा टारगेट रहेगा 1280 का। थर्ड स्टॉक है आपको ICICI बैंक। ICICI बैंक में अगर हम लोग यहाँ पे डेली चार्ट में देखेंगे, कल के एनालिसिस वीडियो में हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन किया था, स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, ऑलमोस्ट आपको बैंक निफ्टी के जैसे ही यहाँ पे पैटर्न बन रहा था। हम लोगों ने ये आपको डिस्कस किया था, अगर इस लेवल के ऊपर निकलता है यहाँ पे स्टॉक में तेजी आएगी। बट यहाँ पे स्टॉक आज गैप डाउन ओपन हुआ और गैप डाउन ओपन होने के बाद इसने अपने 700 के क्रूशियल लेवल को ब्रेक किया है। इस लेवल से आपको कंटिन्यूसली बाउंस हो रहा था, उस लेवल को क्लोज कर, उसके नीचे आपको कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है, साथ ही आपको प्रीवियस स्विंग लो के नीचे भी क्लोज दिया है। तो स्टॉक बहुत ही अच्छे एक बियरिश ट्रेंड में हम लोगों को दिख रहा है। नीचे की साइड आपको 670 और 650 का जो है वो आपको सपोर्ट लेवल है, तो स्टॉक के पास जो है क्लियरली नीचे की साइड एक अच्छा स्पेस है ट्रेवल करने का। तो 5 मिनट के चार्ट में अगर हम लोग यहाँ पे स्विच करते हैं तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे सेकेंड हाफ में आपको बहुत ही मेजर फॉल हुआ है और स्टॉक ने यहाँ पे आपको लास्ट में कंसोलिडेट किया है ऑलमोस्ट 1 आवर। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, स्टॉक के पास दो पॉसिबिलिटी है, या तो स्टॉक फ्लैट खुलेगा और यहाँ पे आपको अपने मोमेंटम को कंटिन्यू करेगा। अगर यहाँ पे स्टॉक फ्लैट खुलता है तो आपको यहाँ पे ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं रखना है, 700 के लेवल के ऊपर का आपको स्टॉप लॉस रखना है और इमीडिएटली जो है आपको यहाँ पे 695 के नीचे ही यहाँ पे शॉर्ट कर देना है अगर स्टॉक यहाँ पे फ्लैट खुलने के बाद नीचे निकलता है। लेकिन अगर स्टॉक में थोड़ा सा पुल बैक होता है तो हम लोग वेट करेंगे 700, 705 इस लेवल में आपको वापस से एक अच्छा सेलिंग का साइन दिख सकता है और यहाँ पे अगर आपको बियरिश साइन दिखता है तो इमीडिएटली यहाँ पे भी हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं। ऊपर की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस 705 का होने वाला है। तो इस स्टॉक में आपको दोनों कंडीशन को याद रखना है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा पुल बैक लेता है स्टॉक तो वहाँ पे भी हम लोग शॉर्ट का अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, या फिर फ्लैट खुलने के साथ अगर 695 के नीचे निकलता है 700 के स्टॉप लॉस के साथ हम लोग यहाँ पे स्टॉक को शॉर्ट कर सकते हैं। फोर्थ स्टॉक है आपको एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक के अगर हम लोग यहाँ पे डेली चार्ट पे बात करेंगे, यहाँ पे भी स्टॉक ने अपने एक मेजर लेवल को ब्रेक किया है। इस लेवल को अगर हम लोग यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ऑलरेडी यहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले चुका था, ऑलरेडी 3 टाइम यहाँ पे सपोर्ट ले चुका था, फाइनली आपको इस लेवल को ब्रेक कर दिया है। तो स्टॉक जो है एक अच्छे लेवल को ब्रेक किया है और उसके नीचे क्लोजिंग भी दिया है। तो यहाँ पे स्टॉक में और गिरावट हम लोगों को देखने को मिल सकती है। तो 5 मिनट के चार्ट में अगर हम लोग यहाँ पे चलते हैं, हम लोग इस स्टॉक को यहाँ पे शॉर्ट करने वाले हैं आज के लो के नीचे। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो 644 के नीचे हम लोग इस स्टॉक को शॉर्ट करेंगे। 650 का हम लोगों का स्टॉप लॉस होगा, 6 पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा। पहला टारगेट 638 का, दूसरा टारगेट 630 का। और लास्ट स्टॉक है JSW स्टील। इस स्टॉक में भी अगर हम लोग डेली देखेंगे, स्टॉक जो है बहुत ही अच्छे डाउन ट्रेंड में है और पूरा का पूरा जो है मेटल सेक्टर की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे पूरा का पूरा मेटल सेक्टर में ही एक सेलिंग प्रेशर हम लोगों को कंटिन्यूसली यहाँ पे दिख रहा है और इस स्टॉक में भी हम लोगों को एक ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर दिख रहा है। अगर हम लोग डेली चार्ट में देखेंगे, आज भी स्टॉक में बहुत ही अच्छा गिरावट हुआ था और इससे प्रीवियस के प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा यहाँ पे फॉल हुआ था, वापस से हॉल्ट कैंडल बना और आज यहाँ पे वापस से एक अच्छा फॉल देखने को मिला है। तो इंट्राडे में हम लोग इस स्टॉक को भी यहाँ पे शॉर्ट करने के लिए देखेंगे तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में अगर हम लोग यहाँ पे चलते हैं तो हम लोग यहाँ पे आपको इस स्टॉक को शॉर्ट करेंगे। नीचे की साइड 620 का लेवल निकलते ही हम लोग इमीडिएटली यहाँ पे आपको शॉर्ट करेंगे। ऊपर की साइड 626 का हम लोगों का स्टॉप लॉस होगा। पहला टारगेट होगा 614 का और उसके नीचे अगर निकलता है तो 608 का हम लोगों का दूसरा टारगेट होगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने सभी लेवल्स को नोट डाउन कर लिया होगा। अगर आप लोगों ने लेवल्स को नहीं नोट डाउन किया है तो वापस से आप लोग वीडियो को रिपीट करके सुन के आराम से लेवल्स को नोट डाउन कर लीजिए, जिससे कि आप लोगों को ट्रेड को एग्जीक्यूट करने में आसानी होगी। साथ ही साथ आपको लॉजिक भी पता होना चाहिए जो हम लोग किस लेवल पे शॉर्ट कर रहे हैं और क्यों शॉर्ट कर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। धन्यवाद।